इलोन मस्क का यह मानना है, एक बहुत बड़ा मिथ है कि ओवर पॉपुलेशन मानव सभ्यता के लिए समस्या है, क्योंकि रिसोर्स तो लिमिटेड है लेकिन पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। इलोन मस्क कहते हैं नहीं भैया, ये बहुत बड़ा मिथ है, पॉपुलेशन का कोलैप्स होना ये मानव सभ्यता के लिए सबसे बड़ा खतरा है और इसके बारे में कोई केयर नहीं कर रहा है, कोई इस पर ध्यान भी नहीं दे रहा है। पॉपुलेशन दुनिया की एक लेवल के बाद ना कम होती जाएगी। हाल ही में एक खबर पड़ी कि पिछले तीन महीने में इटली में एक भी बच्चा पैदा नहीं हुआ। सुन के अजीब लगा, छह करोड़ पॉपुलेशन का देश और एक भी बच्चा पैदा नहीं हुआ। बाद में रिसर्च करने पे पता लगा शायद ये न्यूज़ तो सही नहीं है, बट हाँ इतना जरूर है कि इटली एक बहुत बड़े पॉपुलेशन क्राइसिस से गुजर रहा है। पॉपुलेशन में जो रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट है ना, वो 1.26 चिल्ड्रन तक आ गई है, वन ऑफ द लोएस्ट है पूरे वर्ल्ड में। देखो आपको बेसिक्स बताता हूं। रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट होनी चाहिए 2.1। जैसे दो लोग हैं ए और बी, ए हस्बैंड है, बी वाइफ है, दोनों मिलके अगर 2.1 बच्चों को जन्म देंगे, आप बोलोगे सर पॉइंट वन को कैसे देंगे, एवरेज निकालिए ना हमने। अगर देखो रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट 2.1 रहता है ना, तो पॉपुलेशन स्टेबल रहती है, ना तो बढ़ती है ना घटती है। दो लोग आए, दोनों ने मिलकर दो बच्चों को जन्म दिया। पॉइंट वन इसलिए क्योंकि कुछ बच्चों की डेथ हो जाएगी, अनफॉर्चुनेटली वो रिप्रोड्यूस नहीं करेंगे, उनकी डेथ हो जाएगी, तो कंपनसेट करने के लिए पॉइंट वन ज्यादा रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट मान लिया जाता है। अगर देखो रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट 2.1 से ज्यादा है तो इसका मतलब पॉपुलेशन ग्रो होगी, और अगर रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट 2.1 से कम है तो मतलब अनटिल एंड अनलेस बाहर से माइग्रेंट्स आए, फ्यूचर में आपकी पॉपुलेशन कम होती जाएगी। और इटली के साथ अभी ऐसा ही हो रहा है। काफी सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से इटली की पॉपुलेशन जो है वो कम हो रही है। वैसे देखो जापान भी इसी समस्या से गुजर रहा है, बट आज के आर्टिकल में फोकस इटली पर है। सबसे पहले इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी। देखो इटली की जो इकोनॉमी है ना बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है, वहां पे अनएम्प्लॉयमेंट काफी ज्यादा है, तो जॉब्स जब लोगों को नहीं मिलेंगी तो बच्चा पैदा करने में वो कतराएंगे कि बच्चे की केयर कैसे करेंगे, जॉब ही नहीं है अभी तो, जॉब नहीं है तो घर नहीं है, घर नहीं है तो बच्चों की देखभाल कैसे होगी बिना घर के। नेक्स्ट, चेंजिंग जेंडर रोल्स। देखो वैसे ये एक अच्छी बात है कि अब वर्ल्ड में पहले की अपेक्षा कृत का, काफ़ी ज़्यादा इक्वालिटी है, महिलाओं का पार्टिसिपेशन जो है लेबर फोर्स में इंक्रीज हुआ है, बट इसका एक नेगेटिव कंसिक्वेंस ये हुआ है कि महिलाएं जैसे एजुकेशन पे ध्यान देती हैं, करियर को फर्स्ट चॉइस रखती हैं, तो शादी काफ़ी लेट हो जाती है, कई बार पैंतीस पैंतीस साल की उम्र में। तो जब इतना लेट शादी होती है ना, तो फिर उसके बाद में बच्चे पैदा करना रिलेटिवली डिफिकल्ट हो जाता है। Next, high cost of child care. बच्चों के केयर की जो कॉस्ट है काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है इटली में। इसकी वजह से बहुत से लोग ऐसे हैं जो बच्चे या तो नहीं पैदा कर रहे हैं या फिर एक बच्चा। Next, lack of family support. अब जैसे देखो इंडिया में अभी भी जॉइंट फैमिली का कंसेप्ट है, खास करके रूरल एरियाज में तो है ही। रूरल एरियाज में क्या होता है कि बच्चे पैदा होने के बाद ना बहुत बड़ी फैमिली होती है, परिवार होता है बच्चों की केयर करने के लिए। लेकिन अर्बन एरियाज में जैसे इटली में क्या है, न्यूक्लियर फैमिलीज का कंसेप्ट है, वहां पे कोई देखभाल करने वाला नहीं है बच्चों की, तो इस डर से बच्चे कम पैदा किए जा रहे हैं। पॉइंट वैसे मैं आपको ये इटली स्पेसिफिक बता रहा हूं, लेकिन ये समस्या देखो अब धीरे धीरे ना हर देश में आ रही है। इंडिया की पॉपुलेशन भी पीक करेगी, ये देखो आप, अभी बेसिक इंडिया की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है पूरे वर्ल्ड में, लेकिन दो हज़ार तिरसठ आते आते इंडिया की पॉपुलेशन पीक कर जाएगी, उसके बाद पॉपुलेशन इंडिया की कम होना स्टार्ट हो जाएगी। चाइना की पॉपुलेशन तो ऑलरेडी अब पीक कर ही चुकी है, अब तो कम ही कम होगी चाइना की पॉपुलेशन। इटली में ना अभी मीडियन एज 45.7 है, जबकि जापान में मीडियन एज 48 है। सेकंड ओल्डेस्ट पॉपुलेशन है इटली की जापान के बाद। अब देखो होता क्या है वहां पे, अब इटली में ना हेल्थ केयर काफ़ी अच्छा है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी अच्छी है, वैसे तो ये अच्छी चीज़ है, लेकिन होता यह है कि पॉपुलेशन इटली की बढ़ नहीं रही है और बूढ़े लोग ज़्यादा समय तक जी रहे हैं। अब होगा क्या, इटली का सिस्टम ऐसा है, जो लोग अभी काम कर रहे हैं ना, वर्किंग है, वो पे करते हैं बूढ़े लोगों की पेंशन के लिए। तो अब बूढ़े लोग ज़्यादा हैं, पेंशन पे ज़्यादा लोग हैं, काम करने वाले लोग कम हैं, तो ना कोलैप्स कर जाएगा इनका इकोनॉमिक सिस्टम, पेंशन नहीं दे पाएंगे। एक तरफ जहां देखो पॉपुलेशन धीरे धीरे डिक्लाइन कर रही है, ऊपर से ना माइग्रेशन भी हो रहा है इटली से, क्योंकि इकोनॉमिक सिचुएशन अच्छी नहीं है, तो ना इटली के यूथ जो है ना दूसरे देशों में चले जा रहे हैं काम करने के लिए, जैसे फ्रांस में, जर्मनी में, उनको लगता है कि यहाँ जॉब करना ज़्यादा बेहतर है। लेकिन लोग आ भी रहे हैं अफ्रीका वगैरह से, लेकिन लोग जा ज़्यादा रहे हैं इटली को छोड़ के, आ कम रहे हैं, तो नेगेटिव नेट माइग्रेशन है। कंसिक्वेंसेस क्या होंगे पॉपुलेशन के डिक्रीज होने के? मैंने बोला ना वैसे पॉइंट ये इटली स्पेसिफिक है, बट पॉपुलेशन डीपॉपुलेशन पे क्वेश्चन आता है, Population Collapse पे क्वेश्चन आता है, पॉपुलेशन क्राइसिस पे क्वेश्चन आता है, तब ये सारे पॉइंट्स आप दे सकते हो, जनरल पॉइंट्स हैं जो दूसरे देशों के लिए भी एप्लीकेबल होते हैं। कंसिक्वेंसेस देखो ये है श्रिंकिंग वर्कफोर्स।
मतलब काम करने के लिए यूथ रहेगा ही नहीं, अगर बच्चे कम पैदा होंगे तो काम कौन करेगा आगे, वर्कफोर्स का साइज तो काफ़ी कम हो जाएगा, टैक्स रेवेन्यू कम हो जाएगा, काम करने वाले लोग कम हैं तो वो कम टैक्स पे करेंगे, कम टैक्स पे करेंगे तो इटली के पास रेवेन्यू कम आएगा, Infrastructure डेवलप करने के लिए, डेवलपमेंट के लिए पैसा नहीं रहेगा। Increased dependency ratio, working population कम है, बूढ़े लोगों की ज़्यादा है, तो मतलब डिपेंडेंसी रेशो बढ़ जाएगी उनकी। Next, regional disparities. Regional disparities मतलब देखो पॉपुलेशन डिक्लाइन ज़्यादा सीवियर है साउदर्न इटली में, वहां पे ही अनएम्प्लॉयमेंट के रेट, इमिग्रेशन के रेट ज़्यादा हैं, तो नॉर्थ इटली और साउथ इटली के बीच में ना डेवलपमेंट को लेकर डिस्पैरिटी आ जाएगी। अब डेवलपमेंट डिस्पैरिटी आ जाती है तो फिर वो नीचे वाला पार्ट बोलने लगेगा या फिर ऊपर वाला पार्ट बोलने लगेगा कि हमें अलग होना है, हम अलग से देश बनाएंगे, ऐसी चीज़ें होने लगती है, सिसेशनिस्ट टेंडेंसीज आ जाती हैं। नेक्स्ट है सोशल एंड कल्चरल इम्पैक्ट। जब देखो इकोनॉमिक सिचुएशन खराब होगी पॉपुलेशन की वजह से तो फिर आपको पता है क्राइम वगैरह की घटनाएं ज़्यादा होने लगती हैं, दूसरी चीज़ों पर लोग ध्यान नहीं दे पाते जैसे कल्चरल एक्टिविटीज़, तो इन पर भी सीधा सीधा इंपैक्ट पड़ता है। इसलिए यूरोपियन कमीशन ने बोला है इटली को कि भैया आप अपनी पॉपुलेशन पे ध्यान दीजिए। और ऐसा नहीं है कि अभी सामने आया है, पिछले पंद्रह सालों से लगातार यूरोपियन कमीशन ध्यान दिला रहा है इटली को कि आप अपनी पॉपुलेशन पे ध्यान दीजिए, और इटली की सरकार ध्यान भी दे रही है। बच्चे पैदा करने के लिए फाइनेंशियल इंसेंटिव दिए जा रहे हैं, जैसे टैक्स में ब्रेक, आपको कम टैक्स पे करना पड़ेगा जो ज़्यादा बच्चे पैदा करेगा, सब्सिडीज दी जा रही हैं, पेड पेरेंटल लीव, बच्चा पैदा होने के बाद में पेड पेरेंटल लीव जो हमारे देश में भी कंसेप्ट है मैटरनल बेनिफिट का। बाहर से ज़्यादा लोग आए इटली में काम करने के लिए, इसके लिए इमिग्रेशन पॉलिसीज़ को फ्लेक्सिबल बनाया गया है। इसके अलावा इटालियन जो गवर्नमेंट है ना वो फैमिलीज़ को सपोर्ट कर रही है अफोर्डेबल चाइल्ड केयर में, फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स कि आप घर में रह के काम कर सकते हो। तो ऐसे ऐसे प्रोविज़न किए जा रहे हैं ताकि लोग मोटिवेट हों बच्चे पैदा करने के लिए। अब बात करें इंडिया की, इंडिया का ध्यान देना जरूरी है यहाँ पे। देखो इंडिया ना डेमोग्राफिक ट्रांजिशन के मिडल में है। वैसे तो इंडिया की पॉपुलेशन अब रिलेटिवली यंग है, बट हमारी भी जो मीडियन एज है ना लगातार बढ़ रही है। 2011 में इंडिया की मीडियन एज 24 थी और अभी 29 हो चुकी है। 2036 आते आते इंडिया की भी मीडियन एज 36 हो जाएगी। मतलब अभी इंडिया की पॉपुलेशन यंग है, डेमोग्राफिक डिविडेंड हमारे पक्ष में है, तो इसका हमें फायदा उठाना चाहिए। अभी टाइम है इंडिया की इकोनॉमी को ग्रो करने का। आगे तो हमारी पॉपुलेशन भी इटली की तरह डिक्लाइन करने लगेगी आगे जाके। लेकिन देखो डेमोग्राफिक डिविडेंड का फायदा उठाने में ना ये सब चैलेंजेस हैं। देश की इकोनॉमी अभी इनफॉर्मल है, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन होता है, रिलीजियस डिफरेंसेस भी हैं, जेंडर डिस्पैरिटीज हैं, वुमेन मैन के बीच में डिफरेंस, पार्टिसिपेशन कम है महिलाओं का लेबर फोर्स में, स्किल्ड नहीं है देश की पॉपुलेशन, मतलब यूथ जो है स्किल्ड नहीं है, हेल्थ केयर सर्विसेज और अच्छी क्वालिटी एजुकेशन सर्विसेज का अभाव है, इनकम गैप जो है वो बढ़ता जा रहा है, मतलब अमीर और ज़्यादा अमीर हो रहा है, गरीब और ज़्यादा गरीब हो रहा है, सफिशिएंट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं जनरेट कर पा रही है सरकार। ये सब चैलेंजेस हैं डेमोग्राफिक डिविडेंड का लाभ उठाने में, बाधाएं हैं। क्या करना चाहिए? हेल्थ एंड एजुकेशन पे सरकार ज़्यादा खर्च करे, फीमेल वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन इंक्रीज होना चाहिए, महिलाएं ज़्यादा काम करेंगी तो ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होंगी, ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होंगी तो फिर देश की जीडीपी में कंट्रीब्यूशन ज़्यादा होगा, इकोनॉमी तेज़ी से ग्रो होगी। और देखो महिलाओं का पार्टिसिपेशन इंक्रीज होता है ना लेबर फोर्स में, उस घर में गरीबी तो दूर होती ही है, लेकिन सोच के देखिए वो परिवार फिर ज़्यादा खर्च करेगा, ज़्यादा खर्च करेगा मतलब डिमांड बढ़ेगी इकोनॉमी में, डिमांड को एड्रेस करने के लिए ज़्यादा फैक्ट्रीज लगेंगी या फिर ऑलरेडी जो फैक्ट्रीज चल रही हैं ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगी, तो ओवरऑल बहुत फायदा होता है। Next, bridge skill gap. Skill gap जो है यूथ में उसे फिल करने की आवश्यकता है। Next, encourage foreign capital inflow. देश में ऐसा इकोसिस्टम बनाया जाए, मतलब बिजनेस करना आसान हो कि ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हमारे देश में आए ताकि Infrastructure डेवलपमेंट में जो गैप है उसे फिल किया जा सके। Next, transition from the agriculture sector. देखो एग्रीकल्चर सेक्टर में अब रिलेटिवली ना एक स्टैग्नेशन है ग्रोथ में, तो वहाँ से अगर जनता को शिफ्ट किया जाता है ना दूसरे सेक्टर्स में, जैसे सर्विस सेक्टर में या फिर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, तो भी देश की ग्रोथ इंक्रीज होगी और अच्छे से हम देश का जो पोटेंशियल है, यूथ का जो पोटेंशियल है उसे यूज़ कर पाएंगे। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया पॉपुलेशन क्राइसिस और डीपॉपुलेशन से संबंधित। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, नमस्कार दोस्तों, नमस्कार का नाम नहीं छोड़ेंगे। देखो रिवीजन के बारे में आपने अपना व्यू बता दिया, ज़्यादातर लोग रिवीजन चाहते हैं, तो वीकली रिवीजन हम इस बार के संडे से कर सकते हैं। आज फ्राइडे तो हो ही गया, लेकिन देखो फिर आप यूज़ कीजिएगा, ऐसा ना हो यार कि संडे को हम डिस्कस भी करें लेकिन फिर आप यूज़ ना करो। बहुत सारे इनिशिएटिव्स इसलिए बंद हो जाते हैं क्योंकि आप लोग यूज़ नहीं करते। अच्छे इनिशिएटिव्स को यूज़ ज़रूर कीजिए। कुछ लोग बोलते हैं कि एथिक्स थ्रू न्यूज़पेपर का इनिशिएटिव बढ़िया था, जब था तो बहुत कम लोगों ने उसे यूज़ किया। तो इनिशिएटिव अच्छे मैं बता रहा हूँ, देखो मसाला सबको चाहिए। इंटरनेट पे ना आप सर्च मारोगे ना, सिलेबस का कोई ध्यान में नहीं रखता यूपीएससी का। कुछ भी चीज़ को यूपीएससी सिलेबस से जोड़ दिया जाता है और बोल दिया जाता है यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसमें एंटरटेनमेंट होता है। अब बच्चे ना उस प्रकार के वीडियोस देख लेते हैं, लेकिन जो सिलेबस वाली चीज़ें होती हैं ना, जो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, जो एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिनसे मार्क्स इंक्रीज हो, जिनसे एग्ज़ाम क्लियर हो, उन चीज़ों को तवज्जो नहीं दी जाती ज़्यादा। इसीलिए अच्छे इनिशिएटिव दब जाते हैं, बंद हो जाते हैं। तो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि रिवीजन हम करेंगे संडे को, लेकिन इसे यूज़ कीजिएगा, अच्छे से यूज़ कीजिएगा ताकि अच्छा इनिशिएटिव कोई भी बंद ना हो। बस यही मेरी रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल Land Degradation से संबंधित है और आप GS paper 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। इससे पहले कि मैं आपको कंटेक्स्ट बताऊं, मतलब बता दीजिए Land Degradation का। जैसा देखो नाम से ही जाहिर है, लैंड का डिग्रेड हो जाना यानी लैंड की क्वालिटी का खराब हो जाना। पहले कोई भी चीज उगाते अच्छे से उग जाती, लेकिन Land Degradation के बाद लैंड की क्वालिटी खराब हो गई तो कोई चीज आप उगाओगे आसानी से उगेगी नहीं, क्वालिटी खराब हो चुकी है अब लैंड की। अब एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, डेजर्टिफिकेशन और Land Degradation में क्या डिफरेंस है? क्या दोनों सेम टर्म्स हैं? नहीं, दोनों सेम टर्म्स नहीं है, अलग-अलग हैं। देखो Land Degradation एक बड़ी टर्म है। Land Degradation काफी सारी फॉर्म में होता है, जैसे एक है डेजर्टिफिकेशन, फिर दूसरा है सेलनाइजेशन, फिर सोइल इरोजन भी है। इस प्रकार से Land Degradation काफी सारी फॉर्म्स में होता है। डेजर्टिफिकेशन सिर्फ एक फॉर्म है, Land Degradation एक बड़ी टर्म है, उसके अंदर आता है desertification. Desertification is type of land degradation. देखो Land Degradation तो काफी फॉर्म में हो सकता है, मतलब लैंड की जो क्वालिटी खराब होती है वो तो कई सारे रीजंस के कारण हो सकती है। मान लीजिए सोइल में सेलिनाइजेशन हो गया, नमक की मात्रा इंक्रीज हो गई, तो भी तो ऐसा हो सकता है ना कि लैंड अब ज़्यादा क्वालिटी वाला नहीं रहा क्योंकि सोइल में नमक की मात्रा जो है वो इंक्रीज हो गई, अब ज़्यादा कुछ अच्छे से उगेगा नहीं नमक की मात्रा इंक्रीज होने की वजह से। तो Land Degradation तो बहुत सारे रीजंस की वजह से हो सकता है, अलग-अलग फॉर्म में हो सकता है। और एक फॉर्म है डेजर्टिफिकेशन। डेजर्टिफिकेशन में क्या होता है, फर्टाइल मिट्टी है, फर्टाइल सोइल है, लेकिन डेजर्टिफिकेशन के बाद ना वो जो सोइल है ना डेजर्ट टाइप कंडीशन में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये थोड़ा सा बेसिक हमने समझ लिया। अब कंटेक्स्ट की बात करते हैं, हुआ क्या है। UN convention to combat desertification body है डेजर्टिफिकेशन से लड़ने के लिए। इन्होंने ना अपना एक डेटा डैशबोर्ड लॉन्च किया है, मतलब एक वेबसाइट बनाई है। अब उस वेबसाइट पे ना विभिन्न देश अपना अपना Land Degradation से संबंधित डेटा अपलोड करेंगे। जैसे इंडिया बताएगा हमारे इतने एरिया में डेजर्टिफिकेशन हो रहा है, उसी प्रकार से बाकी देश जैसे यूएस, रशिया, चाइना ये सब बताएंगे। तो एक अंदाजा हो जाएगा कि वर्ल्ड में Land Degradation कितनी ज़्यादा तेजी से हो रहा है। ये काम होगा इस फर्स्ट एवर डेटा डैशबोर्ड का। अब देखो हम बात करते हैं रीजंस क्या है Land Degradation के। सबसे पहले है नेचुरल रीजंस। अब देखो एग्जाम्पल के तौर पर किसी एरिया में भारी बारिश हुई, मान लीजिए यहाँ पे सोइल है और यहाँ पे पेड़ वगैरह नहीं है, डिफॉरेस्टेशन हो चुका है, पेड़ पौधे यहाँ से काटे जा चुके हैं, न्यूड सोइल है यहाँ पर। अब इस एरिया में बारिश होती है तो लैंड पे जो सोइल पार्टिकल्स है ना वो डिसलोज हो जाएंगे। अगर थोड़े बहुत पेड़ पौधे होते तो सोइल डिसलोज होने से बच जाती, लेकिन भारी बारिश हुई है तो सोइल पार्टिकल्स डिसलोज हो जाएंगे। और पानी मान लीजिए स्लोप है, पहाड़ है, तो ऊपर से पानी आ रहा है, उन सोइल पार्टिकल्स को बहा के ले जाएगा अपने साथ, तो ये सोइल इरोजन हो गया। अब कई बार ऐसा होता है बहुत तेजी से हवा चलती है, तेजी से हवा चलती है तो लैंड के ऊपर जो सोइल है वो हवा सोइल पार्टिकल्स को अपने साथ ले जाती है। और सोइल पार्टिकल्स के बिना फिर देखो पेड़ पौधे उगेंगे कैसे? सबसे इंपॉर्टेंट तो सोइल पार्टिकल्स ही है ना। वाटर इरोजन की वजह से भी Land Degradation होता है। आप ज्योग्राफी में ये पढ़ते हो टाइप ऑफ वाटर इरोजन, जैसे गली इरोजन, सीट वाटर इरोजन, ये ज्योग्राफी में आप पढ़ते हो, टाइप्स हैं वाटर इरोजन के। डेटा है थोड़ा सा, रेनफॉल और सरफेस रन ऑफ की वजह से हमारे देश में 11.0% लैंड का डेजर्टिफिकेशन हुआ है और वाटर इरोजन ने कंट्रीब्यूट किया है डेजर्टिफिकेशन में 10.98%, 2011-13 का डेटा है। और विंड इरोजन ने कंट्रीब्यूट किया है डेजर्टिफिकेशन में 5.4%। इसके बाद नेक्स्ट है मैन मेड रीजंस। इंसान की एक्टिविटीज की वजह से क्यों डेजर्टिफिकेशन और Land Degradation हो रहा है। अब जैसे देखो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस हैं, फॉर एग्जांपल महेश एक किसान है, वो अपने लैंड पर अपने खेत में एक ही फसल बार बार उगाया जा रहा है, उगाया जा रहा है, उगाया जा रहा है, यानी मोनोकल्चर एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को महेश फॉलो कर रहा है। उसे ये नहीं पता कि बार बार एक ही फसल महेश अगर उगाएगा तो जरूरी जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनकी कमी हो जाएगी। इसके अलावा महेश भरपूर केमिकल्स का इस्तेमाल करता है इस सोच में कि ज़्यादा प्रोडक्शन होगी, लेकिन देखो महेश ये भूल जाता है कि ज़्यादा केमिकल्स का इस्तेमाल अगर किया जाएगा तो इसकी वजह से सोइल का जो नेचुरल बैलेंस है ना वो बिगड़ जाएगा और फिर सोइल की फर्टिलिटी कम हो जाएगी। समझ गए? इसके अलावा डिफोरेस्टेशन, डिफोरेस्टेशन जब हो जाता है ना, जैसा पिछली स्लाइड में मैंने आपको बताया, पेड़ पौधे जो होते हैं ना वो सोइल इरोजन को होने से बचाते हैं, वो मिट्टी को ना बांध के रखते हैं, चिपका के रखते हैं। अगर डिफोरेस्टेशन हो जाए तो फिर विंड की वजह से या फिर वाटर इरोजन की वजह से ना सोइल पार्टिकल्स आसानी से बह जाते हैं। अगर पेड़ पौधे उगे हों उस जमीन पे तो नहीं बहते, तो फिर पेड़ पौधे जो हैं वो सोइल को चिपका के रखते हैं, बांध के रखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज की वजह से देखो ड्रोट की फ्रीक्वेंसी काफी ज्यादा बढ़ गई है, मतलब ज्यादा ड्रोट्स आने लगे हैं, फॉरेस्ट फायर्स की घटनाएं ज्यादा होने लगी हैं, टेम्परेचर बढ़ने लगा है लैंड का, तो ये सब रीजंस भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं Land Degradation में। इस प्रकार से हमने समझा Land Degradation के रीजंस। या तो देखो आप इस प्रकार से क्लासीफाई करके बता सकते हो, जैसे हमने डिस्कस किया कि नेचुरल रीजंस, मैन मेड एक्टिविटीज़ की वजह से Land Degradation कैसे हो रहा है और क्लाइमेट चेंज, या फिर सीधा बता सकते हो डिफोरेस्टेशन की वजह से हो रहा है, Population Growth ज़्यादा हो रही है इसलिए डिफोरेस्टेशन हो रहा है, लैंड पे ज़्यादा बर्डन पड़ रहा है, urban expansion, pollution and waste disposal की वजह से भी Land Degradation हो रहा है। सीधे भी इस प्रकार से आप रीजंस बता सकते हो। नेक्स्ट आप कंसिक्वेंसेस भी देख लीजिए, सॉइल डिग्रेडेशन के कंसिक्वेंसेस क्या होते हैं। सबसे पहले फूड एंड न्यूट्रिशन इनसिक्योरिटी। जब देखो लैंड उगाने लायक नहीं रहेगा या फिर कम चीज़ें पैदा होंगी तो प्रोडक्शन प्रभावित होगी, फसल की पैदावार कम होगी, फसल की पैदावार कम होगी तो फूड सिक्योरिटी खतरे में आ जाएगी। नेक्स्ट वाटर स्कैरिसिटी, पानी की कमी। देखो जब लैंड डिग्रेड हो जाता है ना, सोइल पार्टिकल्स बह जाते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में ना लैंड की वाटर को एब्जॉर्ब करने की जो कैपेसिटी है वो भी कम हो जाती है, तो उस एरिया में पानी की कमी हो जाती है। नेक्स्ट रैपिड क्लाइमेट चेंज, इसका मतलब ये है जैसे देखो पेड़ पौधे होते हैं वो कार्बन स्टोर करके रखते हैं, डेजर्टिफिकेशन हो गया, वहाँ पे पेड़ पौधे हैं ही नहीं तो कम कार्बन स्टोर होगा तो ग्लोबल वार्मिंग और तेजी से होगी। Next poverty and social insecurity, अब फसल की पैदावार पहले से कम हो गई तो फार्मर्स की इनकम कम हो गई, इनकम कम हो गई तो गरीबी के और नज़दीक आ जाएंगे फार्मर्स। नेक्स्ट माइग्रेशन, माइग्रेशन मतलब जब देखो किसानों को, किसानों की पैदावार बहुत कम हो जाएगी तो उन्हें गांव छोड़कर शहरों में जाना पड़ेगा किसी और रोजगार की तलाश में, तो माइग्रेशन हो जाएगा। Next reduction of ecosystem services, अब जैसे देखो लैंड पर पेड़ पौधे उगते हैं तो बहुत इकोसिस्टम सर्विसेज लैंड प्रोवाइड करता है, जैसे वहाँ पे पक्षी आते हैं, दूसरी इकोसिस्टम सर्विसेज जैसे न्यूट्रिएंट्स का साइकिल कंप्लीट होना, लेकिन Land Degradation की वजह से ना ये सारी इकोसिस्टम सर्विसेज बंद हो जाती हैं, तो ये सब बैड कंसिक्वेंसेज हैं सॉइल डिग्रेडेशन के। इन सब चीज़ों की वजह से देखो इकोनॉमिक लॉस भी काफ़ी ज़्यादा होता है। 2014-15 में ना Land Degradation की वजह से देश की जीडीपी को 2% से ज़्यादा का नुकसान हुआ था। ये डेटा है टेरी का, यानी the energy and resource institute का। अब आगे तो आगे आप और काफ़ी सारे कंसिक्वेंसेस ड्रा कर सकते हो, जैसे देखो रेस्पिरेटरी डिजीज। अब मान लीजिए विंड इरोजन की वजह से सोइल पार्टिकल्स या फिर डस्ट के जो पार्टिकल्स हैं वो एटमॉस्फेयर में आ गए तो सांस लेने में दिक्कत आएगी, रिस्पिरेटरी डिजीज हो सकते हैं। पानी की कमी हो गई, पानी पीने लायक नहीं रहा तो उस पानी को जनता पिएगी तो बीमार हो जाएगी, वाटर बोर्न डिजीज फैलने का खतरा है। तो आगे से आगे तो कंसिक्वेंसेज आप बहुत सारे ड्रा कर सकते हो, बेसिक आइडिया आपको हो ही गया होगा।
अब बात करते हैं सरकार क्या कर रही है Land Degradation से निपटने के लिए। देखो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, आप समस्या को तभी खत्म कर सकते हो जब आपको यह पता हो समस्या कितनी गंभीर है। तो इसरो का स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है जो डेटा देता है, बताता है कहां कहां पे कितना Land Degradation और डेजर्टिफिकेशन हो रहा है। 2018-19 का डेटा है, उसके अनुसार 97.84 मिलियन हेक्टेयर्स पर Land Degradation और डेजर्टिफिकेशन हो चुका है। इसके अलावा स्टेट लेवल पे भी डेटा दिया गया स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के द्वारा, ताकि प्लानिंग हो सके उसी हिसाब से। नेक्स्ट है ऑनलाइन पोर्टल फॉर विजुअलाइजेशन, ये भी स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के साथ मिलकर डेवलप किया गया है। इसमें ना आप ऊपर से देख सकते हो कहां कहां पे लैंड डिग्रेड हो रहा है और कैसे हो रहा है पूरी process. Next point, land degradation को रोकने के लिए स्पेशल देहरादून का जो Indian Council for Forestry Research and Education है ना, यहां पर एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इस्टेब्लिश किया गया है, जो कि देखो फोकस करता है साउथ साउथ कोऑपरेशन पर। मतलब जैसे जो ग्लोबल साउथ कंट्रीज है ना, खास करके गरीब देश या फिर लो इनकम कंट्रीज हैं, वहां पे भी Land Degradation हो रहा है मान लीजिए, तो आपस में बेस्ट प्रैक्टिसेस शेयर की जाती हैं कैसे इससे निपटा जाए। अगर देखो बेस्ट प्रैक्टिसेस की बात करें, चाइना का ये ग्रेट ग्रीन वॉल का जबरदस्त एग्जाम्पल है। ये गोबी डेजर्ट रीजन में ना डेजर्टिफिकेशन को आगे बढ़ने से रोकने के लिए चाइना ने ये ग्रीन ग्रेट वॉल इस्टेब्लिश की है, मतलब एफोरेस्टेशन प्रोग्राम है। यहाँ पे मोनोकल्चर फॉरेस्ट स्ट्रिप चाइना ने इस्टेब्लिश की है, एक ही तरह के पेड़ उगाए हैं ताकि गोबी डेजर्ट को आगे बढ़ने से रोका जा सके। इंडिया भी ऐसा कर सकता है, इंडिया का प्लान भी है। क्या प्रोग्रेस है अभी इसकी वो तो नहीं पता, लेकिन यहां पर देखो डेजर्ट को आगे बढ़ने से रोकने के लिए इंडिया का भी ये ग्रीन वॉल वाला प्लान है। इसके अलावा सरकार का एक प्लान है मनरेगा और प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, दोनों को आपस में कन्वर्ज कर दिया जाए, इससे और ज़्यादा डिग्रेडेड लैंड को ट्रीट किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है। नेक्स्ट, किसानों को अवेयर करना अच्छी एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस को फॉलो करने के लिए, जैसे मोनोकल्चर फॉलो ना, फॉलो ना करें, क्रॉप रोटेशन जरूर करें, रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ये सारी जो अच्छी अच्छी एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस है ना, उनको किसानों को फॉलो करना होगा। सरकार इस बारे में एक्सटेंशन सर्विसेज चला रही है, मतलब अवेयरनेस कैंपेन चला रही है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने Land Degradation से संबंधित डिस्कस किया। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल Ports से संबंधित है। किस प्रकार से इंडिया के जो Ports हैं देश की ग्रोथ रेट इंक्रीज करने में और एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने में योगदान दे रहे हैं। देखो, इंडिया वर्ल्ड का मैन्युफैक्चरिंग हब बनना चाहता है, एक्सपोर्ट के मामले में इंडिया पूरे वर्ल्ड का पावर हाउस बनना चाहता है। तो इंडिया के जो ये एम्बिशंस है ना, इनको पूरा करने में Ports का रोल बहुत बड़ा होने वाला है। इंडिया के पास में टोटल 7500 किलोमीटर से ज़्यादा की कोस्ट लाइन है। ये इंडिया को एक बड़ा एडवांटेज देती है। अभी लक्ष्य सरकार का देखो ये है 2024 यानी करंट जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है ना, इसमें 900 बिलियन डॉलर्स का एक्सपोर्ट किया जाए। और सरकार का एक लक्ष्य ये भी है, जल्द ही इंडिया की इकोनॉमी को 5 ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी बनाना है। तो इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए ना Ports का रोल बहुत बड़ा है। जैसे रॉ मटेरियल की मूवमेंट, रॉ मटेरियल का एक्सपोर्ट या फिर इंपोर्ट, फिनिश्ड प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट या फिर इंपोर्ट, उसी प्रकार से दूसरी कमोडिटीज के ट्रेड में भी Ports का रोल बहुत बड़ा है। देखो ये डेटा है, मिनिस्ट्री ऑफ Ports की रिपोर्ट है। इंडिया से जो ट्रेड होता है ना, अगर वॉल्यूम की बात करें तो 95% वॉल्यूम के मामले में ट्रेड Ports के थ्रू होता है। अगर वैल्यू की बात करें, कितने पैसों का, कितने रुपयों का ट्रेड होता है, तो 68% जो ट्रेड होता है ना पैसों के मामले में, वो Ports के थ्रू होता है। समझ गए? क्वांटिटी के मामले में 95% ट्रेड Ports के थ्रू और बाय वैल्यू, बाय पैसों के हिसाब से देखें तो 68% बाय Ports. देखो सदियों से भारत की सिविलाइजेशन को शेप करने में Ports का रोल तो हमेशा से इंपॉर्टेंट रहा है। इंडस वैली सिविलाइजेशन में हम पढ़ते हैं लोथल, धोलावीरा ऐसी जगहें हैं जहां पे लोथल में वेल प्लान्ड डॉकयार्ड था उस समय, बहुत पहले। मैरीटाइम इंजीनियरिंग का अद्भुत एग्जाम्पल हम पढ़ते हैं ना हड़प्पा सिविलाइजेशन जब हम स्टडी करते हैं। आप एक, एक बार देख लीजिए कहां पे है लोथल। ये है देखो लोथल, यहां पे जबरदस्त डॉकयार्ड मिला है। इसके अलावा मौर्यन ईरा में पाटलिपुत्र, जो मौर्यन एम्पायर की राजधानी थी ना, जो गंगा और सोन नदी के संगम पे स्थित है, वहां पे इन नदियों में जबरदस्त ट्रांसपोर्ट होता था, मतलब नदियों का इस्तेमाल किया जाता था ट्रांसपोर्टेशन के लिए, बहुत ट्रेड होता था इनके थ्रू। इस इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट ने ना मौर्यन एम्पायर की खुशहाली में काफी योगदान दिया। नेक्स्ट गुप्ता एम्पायर आता है। गुप्ता एम्पायर में एक बड़ा पोर्ट था वेस्टर्न कोस्ट पे, बरोच, जिसको आज भरूच के नाम से जाना जाता है। ये भी आप देख लीजिए कहाँ पे है, गुजरात में भरूच का पोर्ट। ये गुप्तन, गुप्ता एम्पायर के दौरान डेवलप हुआ था और यहीं से बहुत सारी चीज़ें एक्सपोर्ट की जाती थी, जैसे मसाले, टेक्सटाइल्स, जेमस्टोन्स। इस पोर्ट ने भी गुप्ता एम्पायर की प्रोस्पर्टी में बहुत कंट्रीब्यूट किया। इसके बाद देखो चोला डायनेस्टी का एग्जाम्पल ले लीजिए। चोला डायनेस्टी में जब राजेंद्र चोला का रूल था ना, उस समय एक पोर्ट डेवलप किया गया था, नागापट्टिनम। नागापट्टिनम पोर्ट की लोकेशन क्या है वो भी आप देख लीजिए। ये है नागापट्टिनम।
इंपॉर्टेंट प्री के क्वेश्चंस बनते हैं पोर्ट की लोकेशन से संबंधित और कौन से डायनेस्टी ने कौन सा पोर्ट डेवलप करवाया था। इसके बाद मेडिवल पीरियड में मालाबार कोस्ट पर पोर्ट ऑफ कैलिकट जो है ना, ये डेवलप हुआ। यहाँ से स्पाइसेस का ट्रेड होता, ट्रेडर्स यहाँ पे आते मिडिल ईस्ट और यूरोप से। इसकी भी लोकेशन आप देख लीजिए कैलिकट की, केरला में है ये पोर्ट ऑफ कैलिकट। तो कुल मिला के देखो भारत में ना इतिहास से अनेकों आपको एग्जाम्पल्स मिलेंगे जब Ports ने देश की इकोनॉमी में बड़ा रोल प्ले किया हो। आज देश में ना 12 मेजर Ports हैं और छोटे छोटे Ports तो बहुत ज़्यादा हैं, संख्या है 210। ज़्यादातर Ports गवर्नमेंट कंट्रोल्ड हैं, लेकिन प्राइवेट सेक्टर ने भी ना बढ़िया कंट्रीब्यूट किया है। जैसे मुंद्रा पोर्ट है, मुंद्रा पोर्ट अदानी का पोर्ट है, 25 साल हाल ही में पूरे किए गए मुंद्रा पोर्ट के द्वारा, प्राइवेटली ओन्ड है जैसे मैंने आपको बताया, अदानी का है। बड़े बड़े कार्गो वेसल्स को हैंडल कर सकता है मुंद्रा पोर्ट। उसी प्रकार से अदानी ग्रुप ने ना केरला में एक और पोर्ट डेवलप किया है, सी पोर्ट विजिंजम। ये देखो, ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का एग्जाम्पल है, विजिंजम पोर्ट केरला में। हाल ही में मुंबई में ना global maritime India summit organise हुआ था। इस समिट में भी प्रधानमंत्री मोदी ने Ports की इंपॉर्टेंस पे काफी बल दिया। 2006 में स्पेशल इकोनॉमिक जोन एक्ट आया था। ये एक्ट जो है अपॉर्चुनिटी देता है पोर्ट सेक्टर को। पोर्ट के साथ लगता जो एरिया है वहां पे काफी सारे स्पेशल इकोनॉमिक जोन बने इस एक्ट के आने के बाद। देखो इंडिया के वेस्टर्न कोस्ट पे जो Ports है ना, जैसे मुंबई का पोर्ट है जेएनपीटी है, वो Ports ना कनेक्टेड हैं इंडिया के कॉमर्शियल सेंटर्स और इंडस्ट्रियल सेंटर्स से। जैसे मुंबई का पोर्ट जो है वो पुणे से वेल कनेक्टेड है, अहमदाबाद, दिल्ली यहाँ से वेल कनेक्टेड है। तो बाहर से जो सामान आता है ना उनको हिंटरलैंड में आसानी में पहुंचाया जा सकता है। और एक और चीज़ आपको बताता हूं, देखो इंडिया के जो वेस्टर्न पोर्ट है ना, जैसे गुजरात के पोर्ट है, मुंबई के पोर्ट है, वहां पे एनर्जी जैसे कोल है, गैस है, इनका इंपोर्ट ज़्यादा वेस्टर्न कोस्ट पे होता है, वेस्टर्न कोस्ट के Ports पे होता है। और जो ईस्टर्न कोस्ट के Ports है ना, जैसे चेन्नई, विशाखापट्टनम, कोलकाता, पैरादीप, ये गेटवे हैं एक प्रकार से एशिया, यूरोप, अमेरिका, इन देशों से ट्रेड करने के लिए। यहाँ से ना मिनरल्स का एक्सपोर्ट इंपोर्ट काफ़ी ज़्यादा होता है और दूसरी मैरीटाइम टूरिज्म एक्टिविटीज़ काफ़ी ज़्यादा होती है ईस्टर्न कोस्ट के पोर्ट से। इसके अलावा सरकार ना और बढ़िया Infrastructure पे ध्यान दे रही है, जैसे नागपुर मुंबई ये जो राजमार्ग बना है ना, इस प्रकार के हाईवेज के थ्रू Ports और ज़्यादा अच्छे से कनेक्ट हो रहे हैं देश के हिंटरलैंड से, कोने कोने से। इसके बाद राइटर कहते हैं Ports जो हैं बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पैदा करते हैं, लॉजिस्टिक्स को आसान बनाते हैं, Ports अच्छे से डेवलप हों, वेल कनेक्टेड हों मेजर इंडस्ट्रियल सेंटर से, तो सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना ले जाना बहुत आसान हो जाता है। चाइना का लॉजिस्टिक सेक्टर अभी इंडिया के कंपैरिजन में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इंडिया ने भी अपनी तरफ से सागरमाला स्कीम चलाई है Ports को और ज़्यादा बेहतर ढंग से डेवलप करने के लिए, लॉजिस्टिक सेक्टर को डेवलप करने के लिए। यह है सागरमाला स्कीम। फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा Ports की होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए। सागरमाला स्कीम के अंतर्गत ना 2035 तक लक्ष्य ये है 802 प्रोजेक्ट्स पे पांच लाख चालीस हजार करोड़ खर्चा किया जाए और अभी तक देखो 220 प्रोजेक्ट तो खत्म कर ही लिए गए हैं एक लाख बारह हजार करोड़ की लागत से। 231 प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिन पे काम चल रहा है और इस पे कॉस्ट आएगी दो लाख सात हजार करोड़। मतलब इतना डीप में डेटा याद ना रहे तो प्रोजेक्ट वाइज आप याद कर सकते हो, अगर मनी वाइज आपको याद ना करना हो तो। पोर्ट से देखो सरकार को ना रेवेन्यू भी बहुत मिलता है। जैसे मुंद्रा पोर्ट ने कस्टम डिपार्टमेंट को अस्सी हजार करोड़ से ज्यादा का रेवेन्यू जनरेट करके दिया। एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट होती ही है, रेवेन्यू भी काफी जनरेट होता है। तो इस प्रकार से देखो ये पूरा आर्टिकल हमने Ports के बारे में और Ports की इंपॉर्टेंस से संबंधित डिस्कस किया। इसके बाद आप मेंस के क्वेश्चंस देख लीजिए। दो क्वेश्चंस आज आपको अटेम्प्ट करने हैं, एक पोर्ट से संबंधित और दूसरा क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है पॉपुलेशन से संबंधित, यानी डीपॉपुलेशन से संबंधित। इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। प्री का क्वेश्चन देखो यूपीएससी इस प्रकार से पूछ सकती है, यूपीएससी ने पूछा था पहले, इसमें तो हालांकि ये एबीसीडी दिया नहीं हुआ, मतलब मिसिंग है टाइपिंग में, प्रिंटिंग में। अदरवाइज यूपीएससी पूछ सकती है कि A B C D map में ये लोकेशन दी हुई है, इन्हें आप आइडेंटिफाई कीजिए और इस प्रकार से ऑप्शंस। ये पहले यूपीएससी का पैटर्न हुआ करता था, लेकिन आजकल थोड़ा कम हो गया है। लेकिन अब पुराना जो पैटर्न है यूपीएससी फिर से रिवाइव कर रही है, ऐसा 2023 के पेपर में हमने देखा। एक क्वेश्चन आपको ये अटेम्प्ट करना है, 2004 में यूपीएससी ने पूछा था, आंध्र प्रदेश में लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है, दूसरे नंबर पे गुजरात में सबसे ज्यादा एयरपोर्ट्स हैं। बताइए दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सी स्टेटमेंट सही कौन सी गलत है। क्या आंध्र प्रदेश में सबसे लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है? आंसर है नो। गुजरात की कोस्ट लाइन सबसे लंबी है हमारे देश में और गुजरात में सबसे ज्यादा एयरपोर्ट्स हैं। दूसरी स्टेटमेंट सही है तो बी आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का। तो आज के डिस्कशन में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.